अल्कोहॉल के NCRT इंटाक्स कुश्च्चन में यह दिया गया है कि प्रोपीन एक कंपाउंड है उसमें दिए H2O एड़ किया जाए तो यह यह मारुपोनी कोब के रूल का ओवे करेगा इसमें जिस कारवन के पास हार्डोजन तैमाउंड कम होगा उसमें बच्चो H2O का OH- और बात वाले कारवन के पास H प्लास आयन का एड़ होगा तो बच्चो यह एक एड़ेसर रियक्शन भी है तो CH3CH में OH और यह CH2 है तो यहां पर H आके CH3 हो गया तो गंपाउंड टूटी की अलकोहल आ गया जिसका पर में हाड़ेसर कम है वहाँ पर और बात वाले के पास H प्लास आयन को एड़ किया पाट नमबर टू दिखो बच्चो यह एस्टर गुरूप है यह एक एस्टर गुरूप है और बच्चो यह एक किटॉन गु होता है मनलगख एस्ट गुढ़ते हैं यहां पर जैसे ही निसंट एट मनाता है नावजाक एग एज बनाता है तो सीव गुकश है पाइब आट गुरिक कर जाएगा और दिंग रिंग में अ एश्टर कोश्टेंड रहेगा जैसा है वैसे ही एश्टर का कोड़ चेंजिंग नहीं होगी लेकिन नहीं है तो यहां पर फोरवाण बनाने के लिए हाड्रोण और ओ में एच तो इसमें टू एड़ किया गिया है यह होडता है और उस एड़ को एक किटॉन ग्रूप एड़ सब करता है अब यह देखोब अच्छ एली हाइड है C HO का स्ट्रॉक्टर C O H यह एली हाइड है एली हाइड ने भी सिग्मा पाइड पाइड विक बॉन होता है यह जैसे ही हाइड्रियम को छोड़ेगा 2H 2X Co ग्रूप के पाइड बॉन को डिफ्यूूज करेगा यह structure लिखा मैंने CO bond break होगा ऐसा O में एक H और C में एक H आके reaction को complete करेगा तो बच्चों यह तीनो reaction में alcohol दिया है जहां इसमें CO, CO bond का break हुआ है और इसमें 5 bond का break हुआ है कुशन नंबर 5 complete होगा है है हाइड्रोबोलेशन ऑक्सिडेशन तो इसमें कुशन दिया गया है कि हाइड्रोबोलेशन ऑक्सिडेशन अभिक्रिया को समझाना है और यह सन भी देना है तो लेंग्वेज डिपेंड है रियक्शन पर तो एक एलिकीन कंपाउंट लिया गया है बच्चों यह एलिकीन कंपाउंट है जिसका नाम है प्रोपीन कहला है प्रोपीन प्रोपीन को व्यक्रिये भी लेन एका नाम कृटली प्रोपीन को तो बीपन में वैख दिया हुआ है यह थ्री अलकाइल पार्ट है यह कैसे आया तो चप्टर में इसका मेकानिजम दिया हुआ है उसमें बड़ी आसे एक बार देख लेंगे यह है ट्राइलकाइल बॉरन ट्राइलकाइल में यह आर तो बच्चों यह जो बी है बी है और बी में थ्री बॉंड होता है थ्री पॉंड में थ्री आर है जहां आर का मतलब है यह हैट्रोकारवन जब इसमें एक टू ओ टू कर्यक्ट किया जाए एक पर जो की एक अलकाइलीन बेस है बेस है तो इसमें क्या होगा कि एक टू ओ टू का जो स्ट्राक्चर होता है है एस्टू ओटू का स्ट्राक्चर इस तरह का है जब रियक्षन होगा तो यह ओच ओच बॉंड ब्रिक कर जाएगा और सी एस टू सी एस टू यहां पर स्टू का ओवज जाएगा यह अडिवन काई यह त्री लें लगा दो तो थ्ली ओओ यह गिंदी यहां से घुम उज्टिकर इन यहां पहुआ है और जो है बी का थी बॉंड होता है बैस्टो में बोला अभी तो इसमें थी पॉंड पॉर लिखते हैं इसका नेम है बोरिक एसिड तो यह है यह तरगा ऑक्सिरेशन रियक्षन जो एंटी मार्कोनिकोब बेस पे हैं एंटी मार्कोनिकोब ग्रोजी ने दिये हैं इसको अगले वारा भी दिये है मार्कोनिकोब उसका अपोजित है यह एंटी मार्कोनिकोब हिंदी में भी इसको लिख सकते हो तो हिंदी में ऐसा होगा कि एलकीन कंपाउंड को बी एस्ट्री इनि बोरोन हाड्रेट के साथ अभिक्रिया करने पर ट्राइलकाईल बोरेन प्राप्त होता है जिसे एलकाईलीन S2O2 के साथ अभिक्रिया करने से अलकाईल का निर्मान होता है इस क्रिया को हाइड्रो बोरेशन ऑक्सिडेशन रियक्षन कहते हैं तो बच्चों इसको लिखके निशे में रियक्षन जो है बढ़िया से लिख देना है कि कमेस्टी मेकानिजम का होना बहुत जरोड़ी है तो अलकाईल के प्रिपरेशन से एक मेकानिजम NCRT कोश्चन में भी है एक कोश्चन में दिया गिया है तो यह मेकानिजम इथीन से अलकाईल लाने के लिए है तो इथीन से अलकाईल कैसे लाओ गए वाटर को आड़ करके जहां एक कैटलिस्ट भी प्रियुक होगा वो है H2SO4 H2SO4 H plus iron और HSO4 minus iron में तूट जाएगा और यह वेकानिजम दो स्टेप में अप्डेट होगा और पहरा इस्टेप होगा कि फॉर्मेशन अफ कार्बोकेटायन का निर्मान तो कार्बोकेटायन का निर्मान के लिए यहां पर इत्हीं को लेना है बच्चो CH2 double bond CH2 और इसमें H plus iron को एड़ करना है डबल बॉंड ब्रिक कर जाएगा माइनस प्लस चार्ज एलक्रोन यह ले लिया है माइनस ने प्लस चार्ज को लेकर CH2 से CH3 बनेगा और यह bond यहां पर CH2 है तो बच्चो यह C plus H C plus का मतलब है यह कार्बोकेटायन है अब बी नमबर पॉइंट है जिसमें एलकोहॉल बन जाएगा तो फॉर्मेशन ऑफ फॉर्मेशन ऑफ एलकोहॉल एलकोहॉल का निजमान इस कटायन का यूज यहां पर करेंगे CS3 CS2 यहां प्लस का चार्ज है तो बच्चो यहां पर जल योजल लिखा हुआ है अब इसमें वार्टर के मॉलेक्यूल को एड़ करेंगे ऑक्सिजन में दो लून पैर होता है इसमें लून पैर एक लिखते हैं हम लोग एक का ही परियोग है लून पैर के वज़े से इसको कर करते हैं और यह प्लस चार्ज है एलेक्ट्रोफिलिक दोनों में एक्राक्शन होता है जैसी दोनों में अपस में आकर्शन होगा यह लून पैर इसको लेके बॉन बन जाएगा च्छ 3, C, H2 यह O, और O में 2H है यह लून पैर बन में सामील हो गया ऑक्सिजन में प्लस का चार्ज ज्योंकि ऑक्सिजन का लून पैर कम हो गया बच्छो अब इसके बाद यह ऑक्सिजन का इन निरों ज्यादा होता है अग्द्री बन इस्टबल नहीं होता है इसलिए ऑक् 2, O, H, लोन पैर रिटर्न और यहां से H प्लस आयन प्लीज तो बच्छो यह एच प्लस आया कहां से यह जय किया गया है जब कामपाउं अलकोहल आ जाए तो रिटर्न रियक्शन करके यह अपनो एच्टबल सब्लस को की पाईज में आ जाएगा तो बच्छो जब आप रिय कैटलिस्ट है तो इसका पढ़ाया गया था उसको आप ध्यान दें ठीक है तो रियक्सन का जो लाइन है सौटली लाइन ऐसा होगा कि CH2 डवलपॉर्ण CH2 प्लस H2O और यह एसीड के बेजेंस में जहां इस मतलब क्या होता है मतलब होता है डाइलूट एच्टू एस ओफोर जो क्या बनाएगा तो इस तरह का इस्टेप आप लोगों को लिखना है बोर्ड में और इंटांस में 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 यह बार आया हुआ हुआ को सब्सक्राइब यह परीवर्तन करना ना की कंपांण्ड को जुसरी कंपांड में परीवर्तन करना कि मशचि और सिर्फ में यह इसरी गरूर्शम में और ऑशुलरी है ऐसा कन्वर्शन का पहला कुश्चन का एंसर ऐसा होगा कि प्रोपीन को प्रोपेन्टु ओवल में लाना है प्रोपीन च3 च डेवलपॉंड च2 मेरी एस्टु ओ को एब किया जाए एसीड की पेजेंस में बच्चों तो यह एजीली मारकोनी कूप की रूल का ओवी होगा और हिली कंपाउंड जो बनेगा वह प्रोपेन्टु ओएंड किस कारपन में हाड़जन का माउंट कम होता है उस पे ओवच माइनस आएगा और वार्ण की वादवालसी की पास चला जाएगा इस तरह से डंबर वन स्वार्प हो गया है कि कुश्चन नमबर जो टू है बेंजाइल को राइंट देखो बच्चों हम आपको आगभी पोले हैं एक रिंग रहेगा क्या नमच्चों बेंजाइल बेंजाइल और यहां में तो क्लॉडाइड हो गया इस सील को हटा ही मुझे ओच लाना ही एक तरगा परतिस्तापन अभी करिया है तो इसमें एक वर्ण को अप्लाइं करेंगे मतलब यह क्या है है हाईट्रोलाइसिस हाईट्रोलाइसिस सब्स् एक लिए को लेकर इसमें एनिसील हट जाएगा एनिसील और यह सील के चकब में ओच आएगा तो यह रिंग है और रिंग में सी एच टू ओच्चु इसका नाम है बंजाइल अलकोहॉल जो ने वो एच देने से हुआ है यह यह पुरा नाम एक्वाज यह जली हैंदि में लिए क्विश्चन नमब थी लिए कुश्चन नमब थी है इताइल मेगनेसियम रॉराइट और इतायल मेगनेसियम प्लॉराइट से न्यूपन तो बच्चों यादे यह एक गिरनाप है बच्चों क्या है गिरनापर नीस सब्सक्राइब है तो कुष्च्ट नमबर 3 सो लिए आप हो गया होगा कि कुष्च्ट नमबर 3 इथाइल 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 और यह है जब इस कंपाउंड को फॉर्मलिटी हाइड के साथ होगा इसे आप एक सी प्रोब तो है और यह पर चुक्टर में आपको खुलना है जिनार रियेजन से अलकोफॉल कैसे बनता है आपको मिल जाएगा चल तो फुल् 높टि पैस्ट मेंकमेशत Gibson रेक्श्ट होगा क्योंकि ग्रिलनार इजेंट होन्य प्लस प्लस के पास जाहिए और इक्ष्टि में के फॉर्म में यह स्थी है यह जा रहा है यह मतलब यह है यह ओ क्या माइनिस चार्ज तो माइनस चार्ज है माइनस प्लस को खोड़ा प्लस प्लस एम घी में यह प्लस चार्ज है और जब इस कंपाउंड में एक नियू कंपाउंड बच्चो बुरा लेगा जिससे आपका कर्वर्सन कंप्लीट हो जाएगा यह एम जी है स्यल है और अजी में वर्ट वच आगे इस नम्पाउंड के नाम है प्रोपैन वन वन में ओच है आप वुश्चन फोर देखो पुश्चन फोर भी गजार येजन है ऐसे ही रियक्षिट होगा ऐसे ही रियक्षिट होगा लेकिन लेजिए यह प्रसाइज करना पड़ेगा तांपाउंड दुसरा है तो यह फोर नमबर जो पुश्चन है यह फोर नमबर मिथाई यह स्ट्री स्ट्री एम जी बच्चो और यह पी आर प्रोमाइड अब इसमें देखो बच्चो टू मिथाई प्रोपैन टू ओल तो मतलब स्ट्राक्चर बच्चो लिए और यह फोर आपको लाना है यह बच्चो यहाँ पर चैब दो-डोसी एस दुर्य और चैङये और वाला मिलेगा आपको तो चैब करें यह तो बच्चो इस त्री का नमबर 1293 होगया यह स्टित को यह मुनाएगा है यह प्लस होता है और इसमें माइनस ही क्या है प्लस होता है तो अब यह साओगा जब सी में जाएगा तो यह प्लस होगे क्योंकि यह प्रीकिंग यह माइनस चार्ज ही क्या है प्लस चार्ज तो यह के पास क्या है अब इस कंपाउंड में बच्चों इस कंपाउंड में वर्टल को आप कर दो यह प्लस होता है बच्चों यह प्लस यहां पर आजाए तो ओएच्च प्लस यहां पर आजाए तो ओच्च माइनस एमजी को लेकर यह कंपाउंड रिलिश करना है जिससे आपको सीधा यह प्लस आजाएगा नविन बच्चों वान टू थ्री है थ्री स्टी प्रोपेन तू में सीस्त्री है तू मिथाईल तू मिथाईल तू मिथाईल और तू में ओच्च है तो तू ओल एक बार में नहीं होगा इसको कई बार आप लिखें वीडियो को दो तिन बार तक देखें इसको तब क्रिया हो जाएगा और इसके जरूरी है कि निर्मान का जो मैं पढ़ाया हूं अलकॉल कैसे बनता है वह सब आपको लिखें को पूमिया